नमस्का दोस्तों कैसे हैं आप निद करते हूं आप सब ठीठाख होंगे तो आज हम बनाने वाले हैं पुविते के प्राथे तो चलिए देखते हैं कैसे बनते हैं तो चलिए प्राथे बनाने के लिए हम कच्चा पुविता लेंगे और इसके हम सब्जी भी बना सकते हैं और अचार भी डाल सकते हैं, यह पका होता है वह फाल बन जाता है, जो कच्छा होता है उसकी सब्जी और पराथे अचार डाल सकते हैं, तो चलिए कुछ ऐसे काटेंगे से, जो इसका शिल्का है, वह हम उतार देंगे, जो इसके बीच में भीज रहता है, उसको भी हम निकाल दें तो देखिये कितनी एसानी सगाट डिये कि यह अचानी कर देंगी हाँ आपको पता ही इसके प्याद시면वारी अगर हम इसका फाल क्ञांते थे लेके theories इसके आप होता है अगर कच्छा खाया जाब उसी का भी फैदा होता है अगर कच्छा पक्का हो वह भी खा सकती है सलाट बगयरा में तो इससे हमें बहुत पविता नीवर की विमारियों को धूर रखता है ही कालीं यहाद में ज़िए अब हमें इसका कद्धुकास करेंगे अब दोले हाथे से हम निचोर देंगे इसका जो पानी रहता है निचोर देंगे तो थोड़ा सा लसं लिया है और अदरक लिया है हरी मिर्ची लिया है कम से कम तेल डालिएगा आदा चमच क्योंकि हमें जे खुश्की ही रखना है बहुत ज्यादा नहीं रखना है तो चलिए इसमें हम लसुन डाल देंगे लसन डालने के बाद तो हम इसमें अदरक और हरी मिच्ची डाल देंगे सवाद के लिए अगर हम इसमें पुभीते के कदुगास में लसन और अदरक हरी मिच्ची डालते हैं जो बहुत सवादिश बनते हैं इसका टेस्ट है वह बहुत यच्छा बन जाता है तो चलिए इसे हम पाच मीट के लिए खुली आज पर पकाएंगे चलो इसे हम ज्यादा आज पर बनाएंगे बहुत दो तीन मीट के लिए ज्यादा नहीं चलिए अब अब अजे पक चुका है हम इसे ठंडा करने के लिए रख देंगे जल तक जर ठंडा होता है इतने को हम आटा गू लेंगे तो चलिए ठंडा हने के बाद हमस में मसाले डालेंगे देखिए बिलकुल ठंडा हो चुका है मसाले बिलकुल ठंडे होने पर भी डालने है तो चलिए ठंडा हो चुगा है, अब हम इसमें मिर्ची और नमक थोड़ा सा मसाला डालेंगे मिर्ची, आदा चमच और आदा चमच मसाला और नमक अपने इसाब से डालनी जीएगा तो चलिए इसे हम अच्छे से मिला लेंगे अगर आपको घर पे चालोगों के लिए बनाना है तो एक पुविता ही काफी है, अगर जादा है तो दो पुविती ले लीजिए, चलिए हम इसे मसाले को अच्छे से मिला दिया है, अब हम इसे आटे में अब लेंगे, तो चलिए अब हम इसका प्राठा त्यार करते हैं, चलिए कुविती को हम इसमें डाल लेंगे, आप जितना चाहें इतना डाल सकते हैं, खुब सारा, खुब सारा डालने जीए, हम इसे ज़्यादा से ज़्यादा बर सकते हैं, क्योंकि इसका अराम से बर सकते हैं, यह फुश्की होते हैं, क्योंकि हम ने तेल बहुत कम डाला ह तो राम से भर लेते हैं तो चलिए अब हम इसका प्राठा बेल देंगे हलकी हातों से तो आप इसे घट पे भी लगा सकते हैं पुईते का पोदा हम अपने घट पे भी लगा सकते हैं जा फिर गं लेने लगा सकते हैं यह बहुत हीँ छोटा होता है जब जी चाहिए हम इस पे तोड़ सकते हैं तो बहुत सारे पू TA लगे हो ते हैं देखने में भी बहुत अच्छा लगता है परुईत्य के पड़े को हम पसाद के मोशक लगा सकते हैं यह बहुत ही जर्दी हो जाता है बस ऐसे बीज गिरा दीजिए ऐसे बीज गिराने से ऐसे ही पुईत्य का पोदा है वो उग जाता है तो तो चलिए अब हमरा प्राठा बन चुका है हम इस पे दोनों तर्व से घी लगा देंगे चलिए प्राठा बन चुका है चाहे तो इस पे भटर लगाएए जादी से घी लगाएए और मक्षन भी लगा सकते है तो चलिए प्राठा त्यार हो चुका है आप इसे लसी के साथ अचार के साथ दही के साथ ले सकते है आप चटनी के साथ प्याज की चटनी पदीनेखी चटनी और दोने की चटनी भी ले सकते हैं यह बहुत ही स्वाधिश होते हैं इसी तीके से हमने दूसरा प्राठा भी बनानी हैं अब बच्चों को प्राठे बना के ठालाईए क्युके बच्चे सबजी में डाले हैं तो भी सबजी हम डाल focus हैं जैसे के पुमीत अ शnt पहुत साङो सब्जी आएंगी जैसमे निफी पर हमारे गार में जो भी हजी सब्जी बनती हैं हम डाल सकती हैं इसे डालने से बच्चे खाना अच्छे से खा लेती है तो चलिए मारा दूसरा प्राथा भी तो प्राथे को आप इस बच्चों के टिखन में भी डाल सकती हैं कि यह बिल्कुल भी खराब नहीं होते हैं और टेस्ट वैसे ही रहता है और नर्म भी होते हैं बच्चे बहुत ही राम और शौक से खाते हैं खास का क्या पुवीते का प्राथा तो चलिए अब हम करेंगे चलिए प्लेटिंग करते हैं प्लेटिंग हमा इस तरह के से करेंगे ताकि बच्चे और बड़े बात ही खुश होके खाएंगे तो चलिए हमें प्राथे लेगे हैं प्राथे के साथ हमने नहीं है प्याज की चटनी तो जैसे हमने बोला है आप धनुय पदीमे की चटनी भी ले सकती है साथ में लसी बगेरा मक्षन ले सकती है तो चलिए हम चटी रखेंगे और इस पे एक चमच गी लेंगे ताकि और भी ये नर्म हो जाते हैं देखने में और खाने में बहुत अच्छा स्वाध होता है ये हमने बिरकुर राजिस्तान की स्टेल में बनाई है तो देखें हम ज़्यादा तो ज़्यादा लसन और अद्रक डालते हैं पराठे में ताकि हमारे स्रीर को में जो दर्द गोटनों में दर्द जा पैरों में दर्द क्योंकि सर्दिन मौसम में जितना भी खाया जाए उतना ही कम है क्योंकि इसे हमें हमारे स्रीर में बिल्कुल भी दर्द नहीं रहता और हम बिल्कुल तंदरुस्त रहते हैं आप भी अपने गड़ में धेशीगी और लसन अद्रक इस्तमाल कीजिए यह बहुत ही फैड़मंद है और सबसे बड़ी बात है कि इसमें इसका हमें बहुत फादा होता है और हम मोटे भी नहीं होते चलिए अब हम आपको मिलेंगे अगली वीडियो में तब के लिए आप तंदरुस्त रहिए और खुश रहिए अब हम आपको मिलते हैं अगली वीडियो में तब के लिए हमारा जो चैनल है बोलो कीजिए हमारी जो वीडियो है ऐसे ही देखिए अब मिलते हैं आपको अगली वीडियो में नई प्रेस्पी के साथ थैंक यू